हेलो दोस्तों, Rofiqul designs and tech में आप लोगों का स्वागत है। तो दोस्तों आज का वीडियो कुछ खास है क्योंकि आज मेरा जो घर में यूट्यूब का छोटा सा सेटअप है वो छोटा सा सेटअप कंप्लीट होने वाला है। मैंने जो बोया का माइक ऑर्डर किया था अमेज़ोन से, वो माइक मुझे मिल गया है, आज डिलीवर हो गया है बोया का BY-M1। तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मेरा छोटा सा सेटअप कंप्लीट हो रहा है, लेकिन आगे भी छोटा मोटा चीज़ खरीदना पड़ेगा, लेकिन अभी के लिए तो मेरा सेटअप कंप्लीट ही है। बिना माइक के मुझे वीडियो बनाने में बहुत दिक्कत हो रही थी, नॉइज़ का बहुत दिक्कत हो रही थी क्योंकि मेरा ये नॉइज़ी एरिया है। तो अभी अच्छे से मैं वीडियो बना पाऊँगा, जो कि अच्छी बात है। और दोस्तों अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए। और अगर आखिर में वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा। तो फिर चलिए बिना कोई देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों बॉक्स को मैंने पहले ही खोल दिया था क्योंकि साथ में मेरा भाई का दो सेंट ऑर्डर किया था, तो उनको मैंने बाहर निकल दिया, फॉग का सेंट था तो उनको पहले ही बाहर निकल दिया और फिर से मैंने बॉक्स में पैकेट को डाल दिया। तो आप देख सक-, देख सकते हैं अमेज़न का पैकेजिंग, सही पैकेजिंग किया है इस बार अमेज़न ने। लास्ट टाइम जो पैकेजिंग था एकदम ख़राब था। तो अंदर देखते हैं क्या क्या है। तो यहाँ पे बिल है, देख सकते हैं 689 लिखा हुआ है। तो मुझे 689 पे रुपीज़ पे मिला है, जो अच्छी बात है क्योंकि इसका प्राइस फ्लक्चुएट होता रहता है 800 से 689 में, मतलब 800 से 600 के अंदर फ्लक्चुएट होता रहता है। तो इसमें कुछ कागज़ वगैरह दिया है अंदर शॉक एब्जॉर्बिंग के लिए, जो कि अच्छी बात है। तो इसको साइड में रखते हैं, अभी देखते हैं पैकेट में क्या क्या है। तो पीछे की तरफ कुछ डिटेल्स और स्पेसिफिकेशन वगैरह है, सामने बोया का ब्रांडिंग है और ये है लेवेलियर, लेवेलियर माइक्रोफोन माइक्रो क्रेवेट और कुछ चाइनीज़ में भी लिखा हुआ है। और यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है मॉडल BY-M1। तो पीछे कुछ फीचर्स और स्पेसिफिकेशंस वगैरह लिखा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। तो इसमें, उम, इलेक्ट्रिक कंडेंसर है और ये एक omnidirectional mic है जो कि तारों, चारों तरफ से साउंड कैप्चर करता है। और इसमें 60 हर्ट्ज से 18 किलो हर्ट्ज तक साउंड फ्रिक्वेंसी है। सिग्नल नॉइस 74 dB SPL और बाकी बहुत कुछ डिटेल्स वगैरह लिखा हुआ है जो कि मुझे समझ में तो आता नहीं है। और आउटपुट 1000 OHM और लेस कुछ लिखा हुआ है, समझ में नहीं आता है। और इसमें कनेक्टर है 3.5 mm वाला।
और बॉक्स के अंदर क्या एक्सेसरीज है और बाकी सब कुछ लिखा हुआ है। और एल आर फोर्टी फोर का एक ये बैटरी भी आता है साथ में, जो कि अच्छी बात है। जो मेरे तो काम में नहीं आएगा, जब D S L R use करूँगा तो डी एस एल आर के साथ काम में आएगा। और बाकी नीचे कुछ वेट वगैरह लिखा हुआ है, डायमेंशन। और इसका केबल है सिक्स मीटर का, जो कि अच्छी बात है। तो अभी बॉक्स को खोल के देखते हैं कि अंदर क्या क्या मिलता है। तो अंदर की तरफ कुछ पाउच जैसा दिख रहा है, लेदर पाउच, हाँ लेदर पाउच है। और साथ में ये पेपर वर्क है, बहुत बड़ा सा पेपर वर्क है। वारंटी कार्ड भी है, जो कि वारंटी क्लेम करने के लिए काम में आएगा। और इसमें यूज़र मैनुअल, जो कोई पढ़ता नहीं है कभी भी, लेकिन थोड़ा थोड़ा बहुत पढ़ के देखना पड़ेगा क्या क्या लिखा हुआ है, बाद में देखेंगे। और अभी लेदर पाउच के अंदर देखते हैं क्या क्या है। साथ में कुछ स्टिकर वगैरह भी दिया है बोया का, जो कि सही है। ब्रांडिंग वगैरह क्या है मतलब। तो इसके अंदर ये माइक का क्लॉथ है, माइक का ऊपर लगाने वाला कवर है, और साथ में एक क्लिप है और एक पिन है, एक्स्ट्रा पिन, जो किस काम में आता है मुझे पता नहीं। और साथ में एक बैटरी भी है उसमें। और ये रहा माइक, और साथ में ये एक कंडेंसर। इस कंडेंसर के साथ में एक बटन दिया गया है जिससे आप ये मोबाइल फ़ोन और डीएसएलआर में स्विच कर सकते हैं, जो कि अच्छी बात है। और इसका वायर देख सकते हैं बहुत लंबा है, सिक्स मीटर लंबा है, अच्छी बात है, बहुत दूर से भी शूट कर सकते हैं। तो पैकेट के अंदर देखते हैं क्या क्या है। तो इसमें एक वन इस टू एट का पिन है, पता नहीं ये कौन सा काम में आता है, शायद कुछ दूसरे चीज़ों में लगाने के काम में आता है। और साथ में यहाँ पे एक ये माइक का ऊपर का कवर है, जो विंड कवर है, जो थोड़ा बहुत नॉइज़ भी कैंसिल करता है, अच्छी बात है। और ये L R forty four model का एक बैटरी है, जो डी एस एल आर के साथ में काम में आएगा, smartphone में काम पे नहीं आता है। और यहाँ पे साथ में एक क्लिप दिया है जो आपके कॉलर वगैरह पे लगाने के लिए काम में आता है। तो फिर चलिए सभी को सब कुछ सेटअप करके देखते हैं कि ये कैसा है, आप लोगों को भी दिखाते हैं। तो दोस्तों मैंने माइक का सेटअप कर लिया है और मैंने अपना iphone में कनेक्ट भी कर लिया है माइक को। तो अभी आप लोग जो आवाज़ सुन रहे हैं, ये आवाज़ अभी बोया का माइक से आ रहा है, boya BY-M1। तो आप लोगों को आवाज़ कैसा लग रहा है आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। मुझे तो बहुत अच्छा लगा। मैंने ये शूट करने से पहले टेस्ट कर लिया था, टेस्ट करके देख लिया, नॉइज़ कैंसिलेशन वगैरह भी अच्छे से काम कर रहा है।
तो बढ़िया है नॉइज़ कैंसलेशन। मतलब इसका प्राइस एमआरपी है 1995 ऐसा कुछ था, मतलब 2000 के आसपास इसका प्राइस है, प्रिंटेड प्राइस, और मुझे सिक्स एट्टी नाइन रुपीज़ में मिला, तो बहुत अच्छी बात है। और सिक्स एट्टी नाइन मतलब सिक्स हंड्रेड से लेके एट हंड्रेड के अंदर फ्लक्चुएट होता रहता है इसका प्राइस। अगर आप लोगों को एट हंड्रेड से नीचे मिलता है या फिर सेवन हंड्रेड से नीचे मिलता है तो आप लोग ज़रूर ले सकते हैं, लेकिन उससे ऊपर में मत लीजिएगा, क्योंकि उससे ऊपर में ये वैल्यू फॉर मनी, फिर भी वैल्यू फॉर मनी रहेगा, क्योंकि फिफ्टीन हंड्रेड का जो बोया का एक प्रो वाला माइक है, एम वन प्रो है शायद, उसका उसका नॉइज़ कैंसलेशन भी इसका जितना अच्छा नहीं है। तो दोस्तों अभी मैं फिर से आप लोग को एक बार एक टेस्ट करके सुनाना चाहता हूँ कि ये माइक कैसा काम करता है, इसका नॉइज़ कैंसलेशन कैसा है और कैसा नहीं है। तो दोस्तों अभी जो आप लोग आवाज़ सुन रहे हैं, तो ये आवाज़ सुन रहे हैं आप लोग इस बोया के माइक के थ्रू। तो आप लोगों को ये आवाज़ कैसा लग रहा है और क्या समझ में आ रहा है, कितना नॉइज़ आ रहा है, तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा।
तो दोस्तों अभी जो आप लोग आवाज़ सुन रहे हैं वो बिना माइक का है, डायरेक्ट मोबाइल फ़ोन के माइक के थ्रू आप लोग सुन रहे हैं, क्योंकि माइक का ये three point five M M वाला कनेक्टर मेरे हाथ में है। तो आप लोग बताइए कितना नॉइज़ आ रहा है अभी और पहले माइक के थ्रू कितना नॉइज़ आ रहा है, तो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि माइक का आवाज़ ज़्यादा अच्छा है या फिर बिना माइक का मोबाइल फ़ोन का माइक का आवाज़ ज़्यादा अच्छा है।
तो दोस्तों फिर से मैंने माइक लगा लिया है, तो अभी आप लोग फिर से आवाज़ सुन पा रहे हैं कैसा आवाज़ आ रहा है माइक से। थोड़ा बहुत शायद नॉइज़ कैंसिल कर देता है, जो भी हो। मैंने ये माइक अमेज़ोन से ख़रीदा है और नीचे मैंने उसका लिंक भी दे दिया है। अगर आप लोगों को ये माइक अच्छा लगता है तो आप लोग ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं अमेज़ोन पे जाकर। तो दोस्तों वीडियो को ख़त्म करने का वक्त आ गया है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दीजिए, ताकि नए आने वाले वीडियो सबसे पहले आप लोग देख सके। तो फिर चलिए मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए गुड बाय।